तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज का जो वीडियो है वो है बायोलॉजी का नेक्स्ट चैप्टर, जो कि है आनुवंशिकता एवं जैव विकास। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि आनुवंशिकता क्या है। तो देखिए, जब जनक से आनुवांशिक गुणों का स्थानांतरण संतान में होता है ना, तो इस प्रक्रिया को हम आनुवंशिकता कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमने डिफिनेशन लिख भी दिया है कि आनुवंशिकता क्या है। तो जनकों के माध्यम से उनके संतान में आनुवांशिक गुणों का स्थानांतरण ही आनुवंशिकता कहलाता है। तो चलिए अब हम आगे बात करते हैं और वो है अगला टॉपिक जैव विकास। क्या है जैव विकास? तो देखिए, जीवों के अंदर होने वाली विकास की दर जैव विकास कहलाती है, या सजीव जगत में होने वाली परिवर्तन की दर जैव विकास कहलाती है। अब बात करेंगे कि परिवर्तन किस तरह का परिवर्तन जैव विकास कहलाती है। तो इस दुनिया के अंदर वैज्ञानिकों ने सबसे पहले जब सजीव प्राणियों की खोज की तो उन्हें बहुत ही सामान्य और सरल संरचना के सजीव प्राणी की प्राप्ति हुई, और वैज्ञानिकों ने उसको पीढ़ी दर पीढ़ी उसको सर्वे करके देखा तो काफ़ी परिवर्तन देखने को मिला। यानी कि ऐसा मानना है कि पहले इंसान जो था ना बंदर के रूप में हुआ करता था, लेकिन पीढ़ी दर पीढ़ी इतना बदलाव हुआ कि आज देख सकते हैं कि सारे लोग स्मार्ट दिख रहे हैं। तो ये परिवर्तन जैव विकास कहलाती है। तो चलिए अब हम अगला टॉपिक पढ़ते हैं और वो है विभिन्नता। ठीक है ना, देखिए जब जनक से संतान और संतति की उत्पत्ति होती है ना, उसके अंदर विभिन्नता देखने को मिलती है। अब विभिन्नता दो तरह से देखने को मिलती है, वो कौन सी है? वो है जननिक विभिन्नता और दूसरा है कायिक विभिन्नता। ठीक है ना, जननिक विभिन्नता का एक और नाम है आनुवांशिक विभिन्नता कहते हैं, और कायिक विभिन्नता का एक और नाम है उपार्जित विभिन्नता कहते हैं। देखिए ये है क्रैश कोर्स और एग्जाम बहुत करीब है, इसलिए मैं बहुत ही शॉर्ट बहुत ही शॉर्ट आंसर दे करके मैं आगे बढ़ रहा हूं, ताकि आपका एक रिवीजन हो जाए, बहुत बढ़िया से रिवीजन हो जाए, जो आपका आने वाला एनुअल एग्जाम बहुत ही बढ़िया से जाए। ठीक है ना, तो चलिए देखते हैं, जो विभिन्नता है ना वो दो तरह से देखने को मिलती है। यानी जो माता पिता के जो बच्चे होते हैं ना, उन बच्चों में जो विभिन्नता देखने को मिलती है वो दो तरह से, एक जननिक विभिन्नता और दूसरा कायिक विभिन्नता। तो अब बात करते हैं जननिक विभिन्नता क्या है। तो जननिक विभिन्नता हम उस विभिन्नता को कहते हैं कि जब जनक से संतान में, ठीक है ना, संतान और संतति में वह विभिन्नता जो जनक से संतान में आनुवांशिक गुणों के कारण होता है। ठीक है ना, अब नहीं समझ में आया तो यहाँ पर देख लीजिए, जननिक विभिन्नता आनुवांशिक गुणों के आधार पर, ठीक है ना, जो जनक से संतान में आनुवांशिक गुणों का स्थानांतरण होता है, उन कारणों से जो विभिन्नता देखी जाती है वो है आंखों एवं बालों का रंग, शारीरिक गठन, शरीर की लंबाई और त्वचा का रंग। ठीक है ना, तो ये है आनुवांशिक गुणों के आधार पर संतान और संतति में होने वाले विभिन्नता। ठीक है ना, अब बात करते हैं कि कायिक विभिन्नता क्या है और उपार्जित विभिन्नता क्या है। तो देखिए, कायिक विभिन्नता को उपार्जित विभिन्नता कहते हैं, और ये वो विभिन्नता है जो संतान और संतति के अंदर उसके वातावरण के माध्यम से जो विभिन्नता देखी जा रही है। लेकिन जो उसके वातावरण है उस वातावरण से हो सकता है कि वो काफ़ी काला हो जाए, ठीक है ना, या हो सकता है एक ऐसा वातावरण मिला जिससे वो वहां पर रह करके और वो बहुत गोरा हो जाए। या ये भी हो सकता है कि उसका, मान लेते हैं कि उसके माता पिता का बहुत ही घना बाल है और जो संतान पैदा हुए बचपन में बहुत ज़्यादा बाल घना था और बहुत उम्र के बाद, जैसे मान लेते हैं कि 12-13 साल भी हो गया फिर भी उसका बहुत घना बाल है, लेकिन वो कहीं पढ़ने के लिए चला गया। जब पढ़ने के लिए चला गया तो वहाँ का जो वातावरण है कुछ ऐसा था कि उसका बाल जो है ना बिल्कुल झड़ गया। तो ये भी एक तरह का विभिन्नता है जो क्या है, वातावरण के माध्यम से देखी जा रही है, ठीक है ना। तो ये जो वातावरण के माध्यम से जो विभिन्नता होती है ना, जो परिवर्तन होती है ना, इस परिवर्तन को, इस विभिन्नता को भी हम क्या कहते हैं, कायिक विभिन्नता या उपार्जित विभिन्नता कहते हैं। तो अब हमारा जो अगला टॉपिक है वो है अनुवांशिकी क्या है। यहाँ पर हमने लिखा है, ठीक है ना, अनुवांशिकी क्या है। तो देखिए, विज्ञान की जिस शाखा में ना हम लोग जब आनुवांशिकता और विभिन्नता के बारे में जब हम लोग अध्ययन करते हैं ना, तो हम कहते हैं अनुवांशिकी, ठीक है ना। यानी कि आनुवांशिकता एवं विभिन्नता का अध्ययन अनुवांशिकी कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ तक लीजिए स्क्रीनशॉट और फिर बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। अब जो हम आगे पढ़ने वाले हैं वो है हमारा अगला टॉपिक कि जीवों का लिंग निर्धारण कैसे करते हैं। तो जीवों का लिंग निर्धारण गुणसूत्र अर्थात क्रोमोसोम के माध्यम से करते हैं। क्रोमोसोम और गुणसूत्र की सहायता से हम यह जान पाते हैं कि जो बच्चा पैदा होने वाला है वो लड़का होगा या फिर लड़की होगी। तो चलिए हम लोग इसको बढ़िया से समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग समझे कि जीनी संरचना क्या है, जीनोटाइप क्या है। तो लड़का होने का वह सबूत जिससे हमें मालूम चले कि यह लड़का है या फिर कोई लड़की है, तो हम कहते हैं जीनोटाइप। यानी कि अगर एक्स और वाई क्रोमोसोम एक साथ दिखे तो हम कहेंगे कि यह एक लड़का है, और डबल एक्स क्रोमोसोम दिखे तो हम इस टाइप को कहेंगे लड़की है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं कि मेल और फीमेल के पास छियालीस छियालीस क्रोमोसोम है, ठीक है ना। और ये लोग क्या करते हैं कि अर्धसूत्री विभाजन करते हैं। जब लैंगिक जनन की क्रियाविधि प्रारंभ से संपन्न करते हैं, यानी शुरू से लेकर अंत तक की जो क्रिया प्रक्रिया होती है, उस दौरान जब 46 क्रोमोसोम इनके पास होता है और 46 क्रोमोसोम इनके पास होता है, तो इन 46 क्रोमोसोम का अर्धसूत्री विभाजन होता है। और ये क्या होता है ना कि 23 क्रोमोसोम यानी अर्धसूत्री विभाजन करके 23 क्रोमोसोम का सिक्रेशन करते हैं और ये 23 क्रोमोसोम का सिक्रेशन करते हैं। होता यह है कि 22 क्रोमोसोम जो होते हैं ना वो बिल्कुल एज इट इज समान होते हैं, लेकिन एक क्रोमोसोम डिफरेंट हो जाता है, ठीक है ना। इधर भी 22 क्रोमोसोम जो होता है ना वो बिल्कुल एक समान होता है, लेकिन एक क्रोमोसोम डिफरेंट हो जाता है, और वो एक डिफरेंट होने के कारण हम पता लगा पाते हैं कि वो लड़का है या लड़की है। अब देखिए क्या है कि जो एक डिफरेंट होगा या तो एक्स हो सकता है या तो वाई। इसमें जो एक डिफरेंट होगा तो इसमें तो वाई की अनुपस्थिति है तो वो डबल एक्स ही होगा। अब क्या होगा कि जब जनक यानी कि जब मेल और फीमेल, ठीक है ना, आपस में लैंगिक जनन करते हैं, यानी लैंगिक की क्रियाविधि शुरू करते हैं, तो क्या होता है ना कि इसके ये वाला मान लीजिए कि भाग शुक्राणु है और ये वाला भाग अंडाणु है, ठीक है ना। तो इसके जो शुक्राणु का एक्स क्रोमोसोम है, ठीक है ना, इस अंडाणु के एक्स क्रोमोसोम के साथ अभिक्रिया करेगा और बनाएगा डबल एक्स। लेकिन जब यही एक्स इस एक्स के साथ मिलेगा तो भी बनाएगा डबल एक्स, ठीक है। और जब हो सकता है कि कहीं वाई वाला क्रोमोसोम इस एक्स के साथ मिल जाए, क्योंकि लड़की लड़की होने का सबूत क्या है कि डबल एक्स क्रोमोसोम, और लड़का होने का सबूत क्या है एक्स वाई क्रोमोसोम। तो हम देखेंगे कि इसके पास दो ऑप्शन है, एक दो ऑप्शन क्या है, दोनों ऑप्शन सेम ही है, यानी कि इसके पास डबल एक्स है और इसके पास एक्स वाई है, और ये मेल डिसाइड करेगा, यानी ये एक्स वाई, एक्स तो एक्स हो या चाहे वाई हो, यही डिसाइड करता है कि होने वाला बच्चा लड़का होगा या लड़की होगा। यानी इस मेल से हमें डिसाइड होता है कि फीमेल के गर्भाशय से लड़का पैदा होगा या फिर लड़की पैदा होगी, क्योंकि इसके जो अंडाणु है ना वो डबल एक्स क्रोमोसोम के हैं, और इसके जो शुक्राणु है इसके पास दो ऑप्शन है, लड़का और लड़की का, और यही ऑप्शन डिसाइड करता है कि मैं कौन सा ऑप्शन दे रहा हूँ। यहाँ पर क्या है कि जो एक्स है, जब इस एक्स क्रोमोसोम एक्स अंडाणु के साथ, यानी कि एक्स शुक्राणु एक्स अंडाणु के साथ मिला तो डबल एक्स बना दिया, फिर यही एक्स इस एक्स के साथ मिला तो फिर भी डबल एक्स बना दिया। लेकिन जब वाई क्रोमोसोम अगर इस एक्स के साथ मिलेगा ना तो वाई एक्स बनाएगा, तो हम कहेंगे कि वाई एक्स क्या चीज़ का समीकरण दे रहा है, लड़का का। लेकिन फिर यही वाई फिर इस एक्स के साथ अगर मिला तो भी बनाएगा वाई एक्स, अर्थात लड़का ही बनाएगा। तो यहाँ आप देख लीजिए कि जो जीनोटाइप है, ठीक है ना, वो डबल एक्स है, डबल एक्स है, वाई एक्स है, वाई एक्स है। तो हम जीनोटाइप क्या लिख सकते हैं, डबल एक्स, डबल एक्स, ठीक है, वाई एक्स, ठीक है ना, और वाई एक्स हम लिख सकते हैं। ये है आपका जीनी संरचना। लेकिन जब हमको फिनोटाइप लिखना होगा तो हम देखेंगे कि यहाँ पर लड़की है और ये लड़का है, तो हम लिखेंगे फिनोटाइप लड़की और लड़का, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि कैसे हम लिंग निर्धारण करते हैं जीवों के अंदर, यानी कि जब एक्स क्रोमोसोम एक्स अंडाणु के साथ, यानी कि एक्स शुक्राणु एक्स अंडाणु के साथ मिलता है तो लड़की होती है, और अंडा शुक्राणु के अंदर मौजूद वाई क्रोमोसोम अंडाणु के अंदर मौजूद एक्स क्रोमोसोम के साथ जब निषेचन की घटना होती है तो उस वक्त वाई एक्स मिल करके लड़का को डिसाइड करता है। तो यहाँ तक लीजिए आप स्क्रीनशॉट, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो अब जो हमारा अगला टॉपिक है वो है मेंडल का अनुवांशिकता का नियम, या फिर मेंडल का प्रथम नियम भी कहते हैं, या फिर मेंडल का पृथक्करण का नियम कहते हैं। मेंडल के बारे में कुछ जानकारी यहाँ पर लिखे हैं। ग्रेगर जॉन मेंडल का जो जन्म हुआ 1822 में और उनकी देहांत चौरासी में हो गई। ऑस्ट्रेलिया देश के ब्रून नामक स्थान में ईसाइयों के एक मठ पादरी हुआ करते थे। ये पादरी किसको बोलते हैं? तो जो प्रीस्ट होते हैं ना, जो पुजारी होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं। तो वो ईसाइयों के मठ में एक क्या थे, ये एक पुजारी थे। आनुवांशिकी का नींव यहीं डालें, कौन? ग्रेगर जॉन मेंडल ने ही। आनुवंशिकी के जो जनक होते हैं उनका श्रेय जो है ना, यानी आनुवंशिकी के जनक कौन है, तो हम ग्रेगर जॉन मेंडल का ही नाम लेते हैं, ठीक है। 1866 में मटर के पौधों पर इन्होंने प्रयोग किया और यह बताया कि मटर क्यों कोई लंबा होता है और कोई क्यों बौना हो जाता है। अब देखिए ये मटर के पौधों पर ही क्यों प्रयोग किया, क्योंकि देखिए इंसान का यानी किसी भी मनुष्य का जीवन काल ज़्यादा से ज़्यादा 100 साल 150 साल रहे, ठीक है। लेकिन अगर मान लेते हैं कि अगर वो शुरू से लेकर अंत तक किसी का लंबा या बौना यानी लंबापन और बौनापन का अगर एक्टिविटी देखे कि कोई लंबा क्यों हो जाता है, कोई बौना क्यों हो जाता है, तो ये देखते देखते उनकी मृत्यु भी हो जाती है, ठीक है ना। और यहाँ ऑलरेडी आप देख ही रहे हैं कि 1822 में उन्होंने जन्म लिया और 1884 में देहांत भी हो गई। तो क्या इस बीच किसी का लंबा होना और किसी का बौना होने का सबूत ये इकट्ठा कर पाते? बिल्कुल नहीं कर पाते। तो इसलिए इन्होंने मटर के पौधे पर प्रयोग किया कि कोई मटर का पौधा लंबा क्यों हो जाता है और कोई मटर का पौधा बौना क्यों हो जाता है। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं। तो चलिए यहाँ समझ लेते हैं कि मेंडल ने मटर के पौधों पर किस तरीके से प्रयोग किया। तो मटर के पौधा उन्होंने दो तरह का मटर का पौधा लिया, एक शुद्ध लंबा और एक शुद्ध बौना, ठीक है ना। शुद्ध लंबा का जीनोटाइप डबल टी दिया और शुद्ध बौना का जो जीनोटाइप दिया वो छोटा यानी स्मॉल टी दिया। और आप तो जानते हैं, स्टार्टिंग से ही आप जानते हैं कि कोई भी जो जीनी संरचना है वो सिंगल नहीं होता है, वो जोड़े में होता है। तो यहाँ पर क्या है कि डबल टी जो है ना कैपिटल वाला, ये शुद्ध लंबा वाला जीनी संरचना है, और जो छोटा जो स्मॉल टी है ये शुद्ध बौना वाला जीनी संरचना है। अब क्या है कि जब इन लोगों में अर्धसूत्री विभाजन हुआ तो टी और टी दो हिस्सों में बंट गया और ये जो दो जीनी संरचना स्मॉल टी है वो दो हिस्सों में बंट गया। अब क्या हुआ कि ये टी और ये छोटा टी आपस में क्रॉस किया और ये मिला एक कैपिटल टी और एक स्मॉल टी, ठीक है। अब क्या है कि जो कैपिटल टी था ये काफ़ी प्रभावी हो गया और स्मॉल टी को अप्रभावी कर दिया, यानी इस इसका सबसे प्रभावी वाला जीनोटाइप क्या था, कैपिटल टी। तो ये क्या हो गया आपका संकर लंबा, ठीक है। अब फिर इस टी को इस टी के साथ, ठीक है, क्रॉसिंग कराया तो मिला कैपिटल टी और स्मॉल टी। फिर यहां पर क्या हुआ, संकर लंबा। फिर ये जो टी था, ठीक है ना, इस टी के साथ क्रॉस कराया, मिला टी और छोटा टी। और फिर इस टी को इस टी के साथ कराया तो मिला कैपिटल टी और छोटे, यानी कि सब के सब संकर लंबा मिला। जब दूसरा प्रयोग किया, दूसरा प्रयोग किया तो ले लिया इसमें का एक टी, ठीक है ना, संकर लंबा वाला ले लिया, ठीक है ना, कैपिटल टी और स्मॉल टी, और फिर इधर कैपिटल टी और स्मॉल टी, यानी इन्हीं जीनोटाइप को यहाँ पर प्रयोग नंबर दो में देखा कि जो कैपिटल टी था और जो स्मॉल टी था ये दो ऑलरेडी एक माने जोड़े में हो गए, इधर भी ये जोड़े में हो गए, तो ये क्या था, ये संकर लंबा था और ये भी संकर लंबा के साथ, संकर लंबा के साथ क्या किया, क्रॉसिंग कराया। तो सीधी सी बात है कि इसमें विभाजन होगी, कोशिका का विभाजन होगी, तो ये एक टी हो जाएगा कैपिटल टी, और जब ये बटेगा दो हिस्सों में तो एक कैपिटल टी हो जाएगा और एक स्मॉल टी हो जाएगा। ये भी जब दो हिस्सों में बटेगा तो एक कैपिटल टी और एक स्मॉल टी हो जाएगा। जब इस टी को इस टी के साथ क्रॉसिंग कराया तो मालूम चला कैपिटल माने दो कैपिटल टी, अर्थात ये शुद्ध पहले की तरह लंबा हो गया, ये शुद्ध पहले की तरह लंबा हो गया, ठीक है ना। और यहाँ पर फिर इस टी को इस टी के साथ क्रॉसिंग कराया तो यहाँ पर क्या हो गया, संकर लंबा हो गया, संकर लंबा हो गया, ठीक है। लेकिन फिर इस टी को, ठीक है ना, इस टी के साथ कराया तो पहले, अब देखिए जो प्रभावी होता है उसको टी को हम पहले लिखते हैं और जो अप्रभावी होता है उसको बाद में लिखते हैं, तो ये भी क्या हो गया, संकर लंबा हो गया, ठीक है ना। और ये जो था आ, ये ये जो टी था इस टी से क्रॉसिंग कराया तो दोनों स्मॉल टी हो गया, अर्थात ये शुद्ध बावना हो गया, ये क्या हो गया, शुद्ध बावना हो गया। तो ये रहा ग्रेगर जॉन मेंडल का एक मटर पर किया गया प्रयोग। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।